बाजिकर थे ये सीजन नमबर वन में, लेकिन पिछले साल ये थे बॉटम रंग में। आउक्षन में तो कुछ की है इनोंने शॉपिंग, राजा का मुकट पहनेंगे दिस सीजन, ये थे मस्ट भी होपेंग। इतने साल हो गए, लेकिन राजास्तान रॉयल्स की पहचान अभी इनोग्रल चैंपियन्स की ही है। आउक्षन में पिछले सीजन में तो बॉटम अफ़ टेबल रहे इसके बावजूद, मैनेजमेंट ने 17 प्लेर्स को रिटेन किया है। लेकिन साथ ही 2021 के आउक्षन में आठ नए खिलाडी पर्चेस किये हैं, जिन में से एक थे Chris Morris for 16.25 क्रोर्स। ऐसा लगता है कि राजास्तान को आउक्षन में रेकॉर्ड्स बनाने का बहुत शौक है। रिमेंबर जैदेव उनटकट। लेकिन Chris Morris एक अच्छा एडिशन है तो अन ओल्रेडी इंप्रेसिव लिस्ट अफ मैच विनर्स। तॉप अफ दे लिस्ट है Ben Stokes जो ODIs और टेस्ट में वर्ल नमबर टू आल राउंडर है। T20 में उनका रेकॉर्ड जरा हलका है लेकिन उसे सुधारने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा for a player like him। Jaws Butler के कारणा में तो सभी जानते हैं और फिर आते हैं Sanju Samson जो Captain C के रोल में भी नज़र आएंगे। अब Captain C के प्रेशर से उनके बैटिंग पर क्या असर पड़ता है ये तो only time will tell। लेकिन पिछले सीजन के surprise package निकले राहुल तेवातिया ट्वेंटी ट्वेंटी में उन्होंने अपना एक अलग ही रंग दिखा दिया। In him, Rajasthan Royals found a finisher। Auction में Rajasthan ने Shivam Dubey को भी खरीद लिया, who is expected to provide the big hits down the order. On paper, नए Captain Sanju Samson को batting से ज्यादा bowling department की चिंता होगी। उनका दिल तो बैट गया होगा जब उन्हें पता चला कि Jofra Archer will miss the first few games of the IPL और शायद IPL खेले ही ना। International Pacers, Morris और Andrew Tye पर भरोसा किया जा सकता है लेकिन Indian contingent still leaves us wishing for more. Left-arm Pacer जैदेव उनटकट ने consistency दिखाई तो नहीं है बट Rajasthan seems to have faith in him. पिछले सीजन में उनका economy rate था 9.91 और 2019 में 10.66 विकेट कॉलम्स में भी उनके numbers impressive नहीं है. अब वक्त आ गया है to step up to the challenge. कार्तिक त्यागी के पास space है लेकिन experience है कम और शिवम दूबे और श्रेयस गोपाल major threats नहीं नजर आते opposition batsmen के लिए. इस बार राजस्तान में कोई matches भी नहीं खेले जाएंगे which is a big blow to the team क्योंकि जैपूर उनका एक तरह का fortress बन चुका था. राजस्तान रॉयल्स हमेशा से ही एक underdog team रही है और underdogs adapt, fight और survive करना जानते हैं. अब हमें comment section में जरूर बताएं क्या Rajasthan Royals 2008 का performance repeat कर पाएंगे या नहीं. Like, Share और Subscribe करना न भूले.